Let's start with MS Paint tools. Hello viewers, आज का हमारा टॉपिक है tools in MS Paint. सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हो ये टूल्स का ऑप्शन है जिसमें आपके पास डिफरेंट डिफरेंट टूल्स है। तो फर्स्ट जो आपके पास टूल है वो है Pencil. आज हम Pencil की हेल्प से यहाँ पे ड्रॉ करेंगे और किस तरीके से आपने Pencil का यूज़ करना है वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले आप Pencil पे क्लिक करोगे। Pencil पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो ये आपके पास कलर पैलेट्स है जहाँ से आप कलर्स का यूज़ कर सकते हो या कलर्स को पिक कर सकते हो। तो यहाँ पे जो कलर वन है वो आपके पास है ब्लैक। तो जो आप Pencil से ड्रॉ करोगे उसका कलर भी कैसा आएगा, ब्लैक। अगर आपको Pencil का कलर चेंज करना है तो आप चेंज कर सकते हो। मैंने रेड कलर सेलेक्ट किया तो आप देख सकते हो यहाँ पे भी आपके पास रेड कलर सेलेक्ट हो चुका है और Pencil का कलर भी आपके पास कौन सा है, रेड। नेक्स्ट आपके पास है साइज। अगर आपने Pencil के साइज को इंक्रीज करना है one P X, two P X, three P X and four P X, तो आप अपने अकॉर्डिंग चूज कर सकते हो कि आपको Pencil की थिकनेस कितनी चाहिए। तो मैंने थ्री पी एक्स पे क्लिक किया और यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरीके से आपकी Pencil की थिकनेस चेंज हो चुकी है। जो भी कलर आपको चाहिए आप Pencil की हेल्प से उसको पिक कर सकते हो या यहाँ पे कैनवस में ड्रॉ कर सकते हो। ये था आपका Pencil का यूज और Pencil के यूज की हेल्प से आप डिफरेंट पेंटिंग्स को ड्रॉ कर सकते हो। नेक्स्ट आपके पास है eraser. eraser का क्या यूज है, जो भी आपने यहाँ पे ड्रॉ किया अगर आप उसको इरेज करना चाहते हो तो आप किसका यूज करोगे, eraser का। तो आपने सिंपली eraser के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप eraser पे क्लिक करोगे तो आपने यहाँ पे जो भी आपने ड्रॉ किया है उसको इरेज करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो भी आपने Pencil से यहाँ पे ड्रॉ किया वो आपका इरेज हो रहा है eraser की हेल्प से। eraser के साइज को अगर आपने इंक्रीज करना है तो आप कीबोर्ड की हेल्प से कंट्रोल प्लस प्रेस करोगे और अगर eraser के साइज को डिक्रीज करना है तो आप कंट्रोल माइनस प्रेस करोगे। नेक्स्ट आपके पास मैंने फिर से एक नया पेज, नया एक पेंट या नया कैनवस ओपन करना है। उसके लिए हमने शॉर्टकट की यहाँ पे चेक की है। ये है आपके पास कंट्रोल प्लस एन या सिंपली आप न्यू कमांड पे क्लिक कर सकते हो। मुझे एक फिर से नया कैनवस चाहिए तो मैं इसको सेव नहीं करना चाहती तो मैं डोंट सेव पे क्लिक करूंगी। नेक्स्ट आपके पास ऑप्शन है फिल।
फिल का क्या काम है? अगर आपने कैनवस के अंदर कलर को फिल करना है या शेप्स के अंदर कलर फिल करना है तो आप किसका यूज करोगे? फिल या पेंट बकेट का। शेप्स के अंदर कैसे कलर फिल करोगे ये हम बाद में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कैनवस के अंदर आप कलर को कैसे फिल करोगे। तो मैंने फिल पे क्लिक कर दिया और कलर, कलर पैलेट्स से आप जिस भी कलर को यूज करना चाहते हो आप उस कलर को सेलेक्ट करोगे। मैंने यहाँ पे गोल्ड कलर सेलेक्ट किया तो मैं गोल्ड पे क्लिक करूँगी और यहाँ पे सिंपली आपने क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे आपने यहाँ पे देखा कि आपका, आपने जो कलर चूज किया था वो कलर यहाँ पे फिल हो चुका है। अगर आप इस कलर को चेंज करना चाहते हो तो आप फिर से किसी और कलर को चूज कर सकते हो। जैसे मैंने रोज कलर चूज किया और यहाँ पे फिर से सिंपली क्लिक करोगे। आपने देखा कि आप कैनवस के अंदर कलर को किस तरीके से चेंज कर सकते हो। ये आपके पास है फिल या पेंट बकेट की हेल्प से। तो हमने आज डिस्कस किया Pencil, eraser और पेंट बकेट या फिल ऑप्शन को। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट ऑप्शंस को। Thank you so much.